नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे जल सकती अभियान में जल सकती अभियान के अंतरगत आप इस पॉर्टल की मदद से विभिन प्रकार की गति वीदियो को अप्लोड कर सकते हैं जिसकी स्टेप्स इस प्रकार हैं फर्स्ट स्टेप में हम ब्राउजर ओपन करेंगे वहाँ पर हमें URL टाइप करना है URL इस प्रकार है आप इसे नौट कर सकते हैं सेकेंड स्टेप में हम URL टाइप करके क्लिक करेंगे तो जल सकती अभियान का हॉम पेज ओपन हो जाएगा इसके बाद दोस्तों हम होम पेज के डाउन साइड जाएंगे वहाँ आपको अपलोड अब वीडियो और शॉर्ट फिल्म शॉकेसिंग का आइकोन दिखे आई देगा इस पर आप ख्लिक करेंगे थर्ड स्टेप में एक पेज ओपन होगा जिस पर सेयर्स यॉर वीडियो और स्टोरी इस प्रकार का फॉम ओपन होगा जिसको हमें फिल अप करना है इस फॉम को फिल करने की स्टेप से इस प्रकार है सिलेक्ट टाइप के अंतरगा तीन ओप्शन है सिटिजन, सेलिब्रिटी एंड एंजियो इन तीनों में से आप जिस केटेगरी में आते हैं वहाँ आपको यह सिलेक्ट करना है सेकेंड में इंटर्योर नेम और इंस्टिटूशन नेम का कॉलम आता है इसमें आपको अपना नेम या इंस्टिटूट नेम टाइप करना है थर्ड कॉलम में आपको अपना स्टेट चुनना है जैसे मैं एंपी से बिलोंग करती हूँ तो मैं एंपी सिलेक्ट करना है दैन फॉर्थ कॉलम में आपको जीला सिलेक्ट करना है जिस जिले से आप विलॉंग करते हैं, वह आप सिलेक्ट करेंगे. जैसे मैं निमत जिले से विलॉंग करती हूँ, तो मैंने हाँ निमत सिलेक्ट किया है. Next kolum में आपको अपना email id और next kolum में address टाइप करना है. इसके बाद हम अपना mobile number टाइप करेंगे और send OTP पर क्लिक करेंगे. क्लिक करने पर आपके पास message के थूँ OTP नमबर आएएंगे. इस OTP नमबर को आपको create हुए कॉलम में फिल करना है. Next step में upload stories पर जाएंगे. अगर आपके पास images, pdf या documents, files में stories हैं तो इन्हें आप इस तरह से upload कर सकते हैं. सबसे पहले title of stories डालेंगे. जैसे जर्शक्ति अभियान, सक्षता अभियान, etc. जो भी आपकी stories का title ही, वह आप यहाँ type करेंगे. नेक्स्ट कॉलम में जो भी आपकी stories है, उसका short description यहाँ आप type कर सकते हैं. नेक्स्ट कॉलम में आप अपनी file यहाँ upload कर सकते हैं. उसी प्रकार आप audio और video भी upload कर सकते हैं. वीडियो अपलोड करने के लिए आपका URL यूट्यूब का होना जरूरी है. अंत में आपको इंटरदक capture code दिखाए देगा, जो आपको box में type करके save करना है. इस तरह आप अपनी stories share and upload कर सकते हैं. इसी के साथ धन्यवाद.